OWDC पर अब तक मैं चार वीडियो बना चुका हूँ। जो मेरी चौथी वीडियो थी उसे बहुत लोगों ने देखा और उस पर बहुत सारे कमेंट आए। कमेंट पॉजिटिव भी थे और निगेटिव भी थे। अक्सर कर जो निगेटिव कमेंट होते हैं उन पर मैं ध्यान नहीं देता, लेकिन अब की बार मैंने उन पर अच्छी तरह ध्यान दिया है। इसके अलावा कुछ मेरे साथी हैं और कुछ प्रगतिशील किसान हैं, कुछ वैज्ञानिक साथी हैं, उन्होंने मुझसे कुछ सवाल किए। वो सवाल क्या थे और आज ये वीडियो बनाने का मेरा तात्पर्य क्या है, ये सब बातें मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा। किसान साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में, और ध्यान से देखिए इस वीडियो। सबसे पहले मैं आप लोगों से एक विनती करूंगा कि आज जो बात मैं बताने जा रहा हूं उसको थोड़ा खुले दिमाग से सोचना। अमित महला जी ने मेरे को चार डब्बी भेजी थी जो मैंने अपनी वीडियो में बताई थी। उन डब्बी पर OWDC की इक्यावन रुपये प्राइस था। मुझे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो इक्यावन रुपये प्राइस था या क्या था, क्योंकि उन्होंने वो मुझे कॉम्प्लीमेंट्री दी थी। वो मेरा बहुत सम्मान करते हैं और मैं भी उन्हें बहुत प्यार करता हूँ। जब मैंने उनसे वेस्ट डिकम्पोजर बनाया जो मैंने आपको दिखाया था, तो मैं बहुत खुश हुआ, बहुत अच्छी तरह बना। और मैंने एक वीडियो में आप लोगों को ये भी दिखाया था कि वो प्रतिदिन किस प्रकार रंग बदल रहा है। हमने पहले 200 लीटर के ड्रम में बनाया, फिर उसी में से कल्चर लेकर मैंने एक दूसरे ड्रम में बनाया, फिर उसी का बचा हुआ कल्चर लेकर एक तीसरी बार बनाया। लेकिन जो मैंने चौथी बार बनाया तो उसने मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया और ये वीडियो बनाने का मेरा तात्पर्य केवल वही था। जब मैंने बनाया तो मेरा जो बेटा है विवेक त्यागी, वो हमेशा उसमें जब तैयार होता है तो अपना हाथ डालकर देखता है। उसने मुझे बताया कि इससे मेरे हाथ में झंझनाहट होती है और जो ये चौथी बार बना है इसमें बिल्कुल भी वेस्ट डिकम्पोजर का असर नहीं है। मैं तो हतप्रभ रह गया, क्योंकि तीन साल तक मैं वो बीस रुपए की सीसी वाला वेस्ट डिकम्पोजर प्रयोग करता रहा और अब मेरे पास वो नहीं है। मैंने लास्ट में जो बचा था वो अपने पौधों में दे दिया था। मैंने ये विश्वास किया कि ये जो बहुत पावरफुल बताते हैं अब इसको मल्टीप्लाई करते रहेंगे।
दूसरी बात क्या हुई कि जो किसान ने मेरे को ये लिखा था कि ये गुड़ का रंग है, ये दोनों बातें मैंने इकट्ठी की और मैंने देखा कि हाँ ये गड़बड़ हो गया। मैंने कांटेक्ट किया अमित महिला जी के, मैं कहा अमित महिला जी मेरे साथ ऐसा तीन साल में पहली बार हुआ और ये केवल आपकी दूसरी सीसी के कारण हुआ। उन्होंने कहा कि त्यागी जी केवल आपने ये शिकायत की, दूसरे किसानों ने नहीं की। मैंने कहा आप पता करिए। मैंने कहा मैं इस पर एक वीडियो बनाने जा रहा हूँ, सभी किसानों से पूछूंगा। ये हुई एक। अब किसान साथियों मेरे पास एक ये डब्बी आई है, ये मुझे Himgiri green herbal private limited Gurgaon ने भेजी है और ये मेरे पास कॉम्प्लीमेंट्री है। देखिए इस पर लिखा हुआ है ये फ्री के फ्री वन है, ये ये कॉम्प्लीमेंट्री है। मैं धन्यवाद करता हूँ। इस पर जो प्राइस है वो क्या लिखा हुआ है ये मैं आपको बताता हूँ, आप देखते रहिए। मैं इसे खोलता हूँ आपके सामने। ये मैंने इसको खोल लिया। मुझे कुछ किसान भाइयों ने ये भी कहा है कि जी ये चार डब्बी क्यों बेचते हैं, कि ये तो केवल एक ही डब्बी से काम चल जाता है और हमारे को क्यों इतने पैसे लेते हैं। देखिए ये उनका अपना निर्णय है, वो बना रहे हैं, उनको बनाने में फ़ायदा होता है या नहीं होता है इसका उत्तर वही दे सकते हैं या डॉक्टर कृष्ण चंद्रा दे सकते हैं। जैसा कि कहा जाता है कि ये लिक्विड जो पावरफुल वेस्ट डिकम्पोजर है इन्होंने बनाया है। अब ये लिक्विड फॉर्म में आता है। ये देखिए ये निकला है इसके अंदर से, इस पर लिखा हुआ है मैक्सिमम रिटेल प्राइस एक सौ पचास रुपये और एक चीज़ और लिखी हुई है, इसकी सेल्फ लाइफ है पाँच साल। ठीक है, ये चीज़ें हुई। अब मैं इसको आपके सामने इस अपने ड्रम में डालूंगा। ये मेरा ड्रम है एक हज़ार लीटर का, इसमें मैंने बनाया था, वो वेस्ट डिकम्पोजर बहुत इफ़ेक्टिव नहीं था। मैंने इसमें पानी भर दिया है और अब आपको दिखाता हूँ। ये देखिए मेरा गुड़ जो है इतना अच्छा होता है कि उसे मैं अपने सामने बनवाता हूँ और अब मैं आपके सामने इसमें 10 किलो गुड़ डालूंगा। डालो गुड़। ये देखिए कितना अच्छा गुड़ है, आप इसे खा सकते हैं, बहुत अच्छा गुड़ है। ये 10 किलो गुड़ है, 1000 लीटर पानी है, हम इसमें डाल रहे हैं। जब ये बनकर तैयार होगा तब मैं आपको दिखाऊंगा। धीरे से ये हमने इसमें 10 किलो गुड़ डाल दिया और ये देखिए, ये पूरी सीसी नहीं डालूंगा। जो बताते हैं डॉक्टर कृष्ण चंद्र जी के दो बूंद ही काफ़ी हैं, लेकिन मैं इसमें आधी सीसी डालूंगा। ये देखिए थोड़ा तरल है, काला है, ये डाल दिया मैंने। मैंने इसमें लगभग आधी सीसी डाल दी। आधी सीसी मैं एक 200 लीटर के ड्रम में बनाऊंगा, उसमें डालूंगा। अब आप इसको चला दीजिए डंडे से। ये देखिए, ये डंडा है। अब आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये जो डंडे से हम चला रहे हैं, इससे क्या होगा। हमारा सिर्फ एरिनेशन करना है और हम रोज़ इसमें नीचे से दो तीन बाल्टी निकालते हैं और ऊपर से ढक्कन खोलकर डाल देते हैं और फिर ढक्कन हम बंद कर देते हैं। ये हमने इसे चला दिया और अब हम इसको ढक्कन को बंद कर देते हैं। बहुत से लोगों ने ये पूछा है कि त्यागी जी, क्या आप वेस्ट डिकम्पोजर पर विश्वास करते हैं? क्या आपके पास इसका कोई प्रमाण है? मुझे उनकी बातों ने कुछ सोचने पर मजबूर किया। वो ये भी मानते हैं कि ये वेस्ट डिकम्पोजर है और इसका काम केवल वेस्ट को डिकम्पोज करना होता है, जो पराली के खाद में, पराली और गोबर को मिलाकर मैंने आप लोगों को दिखाया था, उसमें करता है। लेकिन ज़मीन में देते हैं, उससे क्या इफ़ेक्ट आते हैं, इसका कोई वैज्ञानिक प्रमाण मुझे अभी तक नहीं मिला है। चूँकि मैं दूसरे खाद भी डालता हूँ, मैं माइक्रोन्यूट्रिएंट भी डालता हूँ, मुझे नहीं पता कि ये उसका असर है या उसका असर है। खाद मैं बहुत अच्छी प्रयोग करता हूँ। ये वैज्ञानिक प्रमाण क्या होते हैं? जीवामृत के बारे में आप देखिए कि आपको बहुत से रिसर्च पेपर मिलेंगे या वैज्ञानिक प्रपत्र मिलेंगे, जिनमें ये प्रयोगशालाओं में ये दिखाया गया है कि 10 परसेंट इसका प्रयोग करने से ये फ़र्क पड़ता है, 20 परसेंट करने से ये फ़र्क पड़ता है और इसमें क्या-क्या वो है। बहुत सारे पड़े हैं, आप ज़रा थोड़ा सर्च कर कर खुद देख सकते हैं गूगल पर। लेकिन वेस्ट डिकम्पोजर के बारे में कोई भी वैज्ञानिक पत्र नहीं है, किसी भी यूनिवर्सिटी का और किसी भी उसका, कि इसमें क्या बैक्टीरिया है। एक हुई ये बात। दूसरी बात ये हुई कि इसमें हम ये मानकर चलते हैं कि एजेटोबैक्टर है, इसमें राइजोबेरियम है जो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है दोनों के दोनों, इसमें पीएसबी है जो फास्फोरस सोलुबलाइजिंग बैक्टीरिया है, इसमें जिंक सोलुबलाइजिंग बैक्टीरिया है। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है, इनसे कोई दो राय नहीं है कि मैंने भी टेस्ट कराया कि हाँ ये चारों बैक्टीरिया हैं, और इसके अलावा कहते हैं कि इसमें और हजारों हजारों बैक्टीरिया हैं। चलिए हम मान लेते हैं।
लेकिन ये प्रमाण है कि ये बैक्टीरिया गुड़ में डालने से मल्टीप्लाई नहीं होते, इस चीज़ के प्रमाण हैं। तो क्या इस OWDC में कोई ऐसा प्रमाण है डॉक्टर साहब के पास में कि ये बैक्टीरिया मल्टीप्लाई होते हैं, या केवल जो प्रथम बार में हमने बनाया है उसमें ही ये बैक्टीरिया होंगे और इससे जो दोबारा बनाएंगे उसमें नहीं होंगे, अगर होंगे तो उनकी मात्रा कम होगी? क्योंकि मुझे ऐसा कोई भी वैज्ञानिक प्रपत्र नहीं मिला है। अगर किसी के पास हो तो कृपया करके मुझे अवश्य भेजें, और केवल ये बात न करें कि डॉक्टर कृष्ण चंद्र ऐसा कहते हैं तो हम मान लेते हैं। मैंने पहले ही कहा है कि आप दिमाग को थोड़ा तटस्थ होकर इस बात को सोचना। प्रमाण वैज्ञानिक होता है, प्रमाण कहने से नहीं होता है। जीवामृत में कितने बैक्टीरिया हैं, किस तरह मल्टीप्लाई होते हैं, इस बात के प्रमाण हैं, इसलिए लोग उन्हें प्रयोग करते हैं। किसान साथियों, अगली वीडियो में मैं ये बताऊंगा कि ये प्रश्न मैंने क्यों उठाया, और तब तक आप लोगों के कमेंट्स भी आ जाएंगे, और शायद मैं उम्मीद करता हूं कि अमित महला जी भी इस बात को सोचेंगे, और जो लोग इसको बना रहे हैं और कर रहे हैं वो इस प्रकार के प्रमाण देंगे जैसा उन्होंने Shri Ram industrial research institute की रिपोर्ट में दिया था कि वेस्ट डिकम्पोजर इन चार बैक्टीरिया को ख़त्म करता है। अभी मैंने कहा है कि इसमें मैंने डंडा घुमाया, इसमें मैंने गुड़ डाला, इनका बैक्टीरिया पर क्या असर पड़ता है मैं वो भी आपको बताऊंगा। किसान साथियों, मेरा किसी को भी बदनाम करने का या किसी का प्रचार करने का उद्देश्य बिल्कुल नहीं है, क्योंकि मैं इन बातों पर निर्भर नहीं हूँ। भगवान की कृपा से मेरी पेंशन आती है, अच्छी खासी पेंशन आती है, मुझे और भी आमदनी है, इसलिए मैं किसी को न तो नीचा दिखाना चाहता हूँ, न गलत बात करना चाहता हूँ, लेकिन वैज्ञानिक पृष्ठभूमि होने की वजह से मेरी सोच थोड़ी सी वैज्ञानिक है। इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।